हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों अभी अभी एक न्यूज़ आया है सामने, वो क्या है, N T P C C B T two exam को लेकर और ग्रुप डी को लेकर, ठीक है। इन दोनों के बारे में एक रेल मंत्री जी जो है अश्विनी वैष्णव जी हैं, इनके माध्यम से एक ट्वीट करके क्या ऐसा बताया गया जो कि बहुत ही शानदार न्यूज़ हो सकता है सभी कैंडिडेट के लिए जो तैयारी रेलवे ग्रुप डी को कर रहे थे लेकर। तो इनके दो ट्वीट यहाँ पे पढ़ लीजिए, ठीक है। ये दो ट्वीट इन्होंने करके बताया है एनटीपीसी और ग्रुप डी, ठीक है, इन दोनों की बहाली को लेकर। पहला ट्वीट यहाँ पे पढ़िए क्या है कि अश्विनी वैष्णव जी का ऐलान है कि बड़ा ऐलान कि जून जुलाई तक, क्या जून जुलाई तक इन्होंने बताया कि एनटीपीसी और रेलवे, एनटीपीसी और लेवल वन के सभी प्रतियोगिताओं, जो सभी परीक्षाओं का जो है, ठीक है, लेवल वन के सभी परीक्षार्थियों को नौकरी मिल जाएगी। क्या कब तक? जून जुलाई तक। इन्होंने कहा कि जून जुलाई तक एनटीपीसी और लेवल वन के सभी परीक्षार्थियों को नौकरी मिल जाएगी, ठीक है। रिपोर्ट किसका है देख लीजिएगा, रविकांत एपीपी एबीपी न्यूज़ का, ठीक है। फिर दूसरा जो ट्वीट, ठीक है, उसके बाद आता है, है ना, चार घंटा पहले और ठीक उसके छः घंटे पहले का न्यूज़ है। रेल मंत्री का क्या है कि कमेटी की रिपोर्ट आने के चार महीने के भीतर, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि देखिए रेलवे जो है यहाँ, ठीक है, कमेटी की रिपोर्ट आने के चार महीने के भीतर एनटीपीसी और लेवल वन की भर्ती प्रक्रिया पूरी करा ली जाएगी। आप सभी को पता है कि तीन तक क्या है, तीन मार्च तक डेडलाइन है, मीन्स की आखिरी वो तारीख है, जबकि कमेटी को रिपोर्ट सौंपनी चार तारीख तो रिपोर्ट सौंप आ जाएगी, है ना, उन तक जो मंत्रालय को है रिपोर्ट सौंप दी जाएगी चार तारीख तक, क्योंकि आखिरी वक्त इन लोगों को मिला तीन मार्च तक। तो मे बी कि वन वीक लगेंगे इन लोग को जो भी फैसला लेगी मंत्रालय। और मे बी यहाँ पे ग्रुप डी का खासकर अगर मैं बात करूँ ग्रुप डी का यहाँ पे एग्ज़ाम डेट को लेकर, तो कहीं ना कहीं ये मार्च में ही, ठीक है, मार्च एंड, मार्च के अंतिम महीने से शायद इसकी एग्ज़ाम शुरू हो सकता है। और रहा बात N T P C C B T two का एग्ज़ाम भी इसका कहीं ना कहीं, ठीक है, कहीं ना कहीं इसी जो मार्च के एंड से बाद मीन्स कि अप्रैल में, ठीक है, अप्रैल के बीच में ही कुछ गैप, कुछ समय निकाल कर इसी बीच में इनका एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाएगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर अप्रैल या मार्च में, मार्च एंड, ठीक है, मार्च एंड या अप्रैल फर्स्ट वीक से एग्ज़ाम शुरू हो जाएँगे, क्योंकि जैसा कि इनका यहाँ पे क्या ऐलान किया गया है देखिएगा, जून जुलाई तक भर्ती करा ली जाएगी। अब पता है कि यहाँ पे एनटीपीसी के लिए चार से पाँच दिन तो काफ़ी है एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के लिए, बाकी बच के ग्रुप डी का जो कि अब यहाँ पे संभव है कि शायद हो जाए, है ना। तो चलिए देखते हैं कि क्या होता है। अब आप सभी को पता है कि यहाँ पे ग्रुप डी का एग्ज़ाम भी बहुत जल्द होगा, जो कि आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे मार्च के एंड तक। और यहाँ पे दूसरी बात, N T P C C B T two का भी एग्ज़ाम बहुत ही जल्द होगा, और दस तारीख तक के अगर रिपोर्ट मंत्रालय को सौंप दी जाती है तो बहुत ही जल्द फैसला ले लिया जाता है। मे बी पंद्रह से लेकर बीस मार्च तक शायद ग्रुप डी शायद N T P C C B T two का एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाए और इंड मीन्स की तेईस, पच्चीस या छब्बीस तारीख से हो सकता है छब्बीस मार्च से इसका भी एग्ज़ाम शुरू हो जाए, है ना। कुछ भी यहाँ पे संभव है क्योंकि ट्वीट आने के बाद ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। तो चलिए अब यहाँ पे यहाँ तक हो गया। अब जरा अब जरा रुख करते हैं ग्रुप डी को को लेकर, ठीक है। ग्रुप डी को एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है इसके बारे में कुछ यहाँ पे बातें करते हैं ना। कुछ बातें यहाँ पे ग्रुप डी को लेकर करते हैं कि क्या कट ऑफ रह सकता है, इसके बारे पे, इसके बारे में कुछ बातें करेंगे।
वैकेंसी जो थी ज़्यादा थी, है ना, ज़्यादा थी, कट ऑफ क्या थी, कट ऑफ वहीं क्या थी, हाई था, है ना। ये चीज़ तो आपने नोटिस किया कि जहाँ नंबर ऑफ वैकेंसी ज़्यादा था वहाँ ही वहीं पर, ठीक है, कट ऑफ हाई जाता है। तो थोड़े से यहाँ पर ग्रुप डी में मैं कुछ बदलाव किया हूँ, क्या कट ऑफ को लेकर, है ना। आपसे भी पता है कि 1.25 करोड़ फॉर्म फिल हुए हैं ना, 101 करोड़ 25 लाख फॉर्म फिल हुए हैं। अब किसके जोन से कितना कितना फॉर्म और कितना कितना फाइट होगा, फाइट तो वही रहेगा ना, क्योंकि फॉर्म 2019 में जो फिल हुआ उसके बाद तो कोई बच्चे थोड़ी इसमें इंटर लिए हैं, जो है वही बच्चे हैं, एक्स्ट्रा तो कोई होंगे नहीं। तो number of seat, number of post, number of जो पर सीट है वही होगा। कट ऑफ में थोड़े बदलाव हो सकते हैं, ठीक है। इस वक्त कट ऑफ में थोड़े बदलाव देखने को बनेगा, चीज़ें बदलेगी, नॉर्मलाइजेशन के आधार पर चीज़ें बदलेगी। तो यहाँ पे जो भी मैं यहाँ पे जो बता रहा हूँ ना मार्क्स, ठीक है, ये नॉर्मलाइज्ड मार्क्स है, ठीक है, नॉर्मलाइज्ड, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये मार्क्स कैसे हैं, ये नॉर्मलाइज्ड मार्क्स हैं, ठीक। चलिए सबसे पहला ये इलाहाबाद, ठीक है, हालांकि लोग कह रहे थे इस बार कि इलाहाबाद का कट ऑफ काफ़ी हाई जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं था। आपने देखा भी कि इलाहाबाद का कट ऑफ इतना भी ज़्यादा नहीं था, ठीक है। कुछ जोन जैसे अगर मैं कोलकाता की कह लूँ तो कोलकाता से कम ही रहा था ना, तो ऑन एन एवरेज कह सकते हैं कि कट ऑफ हाई रहता है, लेकिन इतना भी नहीं कि बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो चलिए इलाहाबाद का जो है फॉर्म फिलअप तो पता है आप कितना बार बताएं इसमें, ठीक है। पोस्ट जान लीजिएगा, पोस्ट कितने हैं यहाँ पे, कुल मिलाकर 4730 पोस्ट पर सीट जो फाइट होगा यहाँ पे 192, तो यहाँ पे फाइट अच्छा खासा देखने को बनेगा, फाइट ज़्यादा है। जनरल वाले के लिए एक चीज़ और नया चीज़ कि भाई यहाँ पे ध्यान रखिएगा अब, ठीक है, अब आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा चीज़ें समझिएगा, थोड़े से कट ऑफ में चीज़ें बदलेंगी, ठीक है। चीज़ें क्या बदलेंगी कि अब जो जनरल कट ऑफ होगा कम से कम आफ्टर नॉर्मलाइजेशन, मैं फिर से यहाँ लिख ही देता हूँ, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन ये मार्क्स है, ठीक है, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन, ठीक है, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन मार्क्स बनेंगे तिहत्तर के आसपास में। अगर मैं बात करूँ इलाहाबाद से ई डब्ल्यू एस वाले, चूँकि पहले ई डब्ल्यू एस नहीं था, ये ई डब्ल्यू एस तो इधर आया ना, ठीक है, तो E W S sixty three, O B C sixty six, S C fifty four और एस टी फिफ्टी टू के आसपास में कट ऑफ जाएगा, ठीक है, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन।
ये हो गया इलाहाबाद। आइए दिल्ली की बात करते हैं। दिल्ली का जनरल कैटेगरी से सेवेंटी टू रहेगा, रह सकता है, रहेगा नहीं, डेफिनेटली नहीं कर सकता, रह सकता है। ई डब्ल्यू एस सिक्सटी फोर के आसपास में रह सकता है, O B C sixty seven, S C fifty nine और एस टी फिफ्टी के आसपास में कट ऑफ जाएगा। और यहाँ पे पोस्ट जो देख लीजिए तेरह हज़ार एक सौ तिरपन सबसे ज़्यादा सीट है दिल्ली में, ठीक है। गोरखपुर आते हैं, ठीक है, तो सबसे अगर देखा जाए सबसे ज़्यादा यहाँ पे वैकेंसीज है, तो यहाँ पे थोड़ा से चांसेस बनेंगे लेकिन कट ऑफ हाई होंगे। गोरखपुर चार हज़ार पोस्ट, एक सौ पचपन पर सीट फाइट, ठीक है। तो जहाँ सीट ज़्यादा है वहाँ पे फाइट भी तो कम होता है ना, ये भी तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। फाइट कम होता है इसके अकॉर्डिंग, बट लेकिन कट ऑफ में कोई यहाँ पे गुंजाइश होता नहीं है। चलिए गोरखपुर जनरल कैटेगरी 72 के आसपास में कट ऑफ देखने को मिलेगा, E W S sixty two, O B C sixty five, S C fifty seven और एस टी फिफ्टी थ्री, है ना। आइए मैं जयपुर की बात कर लेता हूँ। जयपुर देख लीजिए टोटल नंबर ऑफ सीट पाँच हज़ार दो सौ उनचास, एक सौ तिरासी पर सीट फाइट होगा। जनरल तिहत्तर cut off, E W S sixty three, O B C sixty six, S C sixty और एस टी फिफ्टी एट, है ना। जबलपुर, जबलपुर का देख लीजिए seventy two cut off, general sixty four, E W S, O B C sixty eight, S C sixty one और S T fifty seven. Western railway Mumbai की मैं बात कर लूँ, ठीक है, तो नंबर ऑफ यहाँ पे देख लीजिए वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा है, दस हज़ार वैकेंसीज है, है ना। नाइन्टी टू मीन्स की फाइट काफ़ी कम है यहाँ पे, सबसे कह सकते हैं कि सभी जोन से कट ऑफ मीन्स की फाइट काफ़ी कम है। जनरल सिक्सटी सेवन कट ऑफ के आसपास में रहेगा, ओबीसी नहीं ई डब्ल्यू एस ना fifty eight, O B C sixty one, S C fifty six और S T fifty one. Central railway Mumbai की बात कर ले, यहाँ पे नौ हज़ार तीन सौ पैंतालीस वैकेंसीज है। फाइट देख लीजिए पर सीट नाइन्टी सेवन, सिक्सटी सिक्स जो है जनरल कैटेगरी, ओबीसी फिफ्टी सिक्स नहीं E W S fifty six, O B C sixty two, S C fifty seven और एस टी फिफ्टी टू। अगर कोलकाता की मैं बात कर लूँ एस ई आर रीजन से और ई आर रीजन से, चार हज़ार लगभग पाँच हज़ार की सीट यहाँ पे, दस हज़ार दुगना यहाँ पे सीट है, तो सौ पर जो है सौ पर सीट फाइट होगा यहाँ पे, एक सौ सात पर सीट फाइट होगा। जनरल, जनरल का दोनों जगह सेम सेम कट ऑफ रहेगा। ई डब्ल्यू एस का थोड़ा वैरी करेंगे सिक्सटी थ्री और फिफ्टी एट, वहीं यहाँ पे देख लीजिए ओ बी सी का सिक्सटी एट सिक्सटी थ्री यहाँ पे कट ऑफ जाएगा। एस सी का अगर मैं बात करूँ सिक्सटी एट सिक्सटी थ्री और एस टी का फिफ्टी फाइव फिफ्टी, ठीक है। यहाँ पे एस टी वाले थोड़े और ओ बी सी वाले थोड़े यहाँ ध्यान रखेंगे, यहाँ पे मे बी कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा हो सकता है ना, तो यहाँ पे एक दो मार्क्स और ऐड करके ही रख चलिएगा, ठीक है। चलिए बिलासपुर आ जाइए, देख लीजिए बिलासपुर का seventy two general, हुबली का सिक्सटी थ्री, चेन्नई का सिक्सटी नाइन और सिकंदराबाद का सिक्सटी एट रह सकता है कट ऑफ जनरल वाले का। अब आइए ई डब्ल्यू एस का fifty seven, fifty one, fifty six, fifty seven रहेगा। ओ बी सी का sixty two, fifty five, sixty two, sixty one, वहीं एस सी का fifty eight, forty nine, fifty nine, fifty seven, S T का fifty one, forty eight, fifty six, fifty four. अब आइए गुवाहाटी का देख लेते हैं फटाफट। गुवाहाटी, हाजीपुर और भुवनेश्वर। हालांकि इस बार हाजीपुर का देख सकते हैं कट ऑफ कम रहा था, है ना। तो यहाँ पे गुवाहाटी का देख सकते हैं कि यहाँ पे गुवाहाटी थोड़ा कर लीजिएगा, ठीक है, सेवेंटी थ्री के आसपास में कट ऑफ जा सकता है, ठीक है। यहाँ पे पर सीट देख लीजिए, जो यहाँ पे फाइट कितने हैं, वैकेंसीज कितने हैं, सेवेंटी थ्री, यहाँ पे सिक्सटी सिक्स जा सकता है ई डब्ल्यू एस का, सिक्सटी एट, सिक्सटी नाइन, ठीक है, ई डब्ल्यू एस का, एस सी का सिक्सटी फोर सही है, फिफ्टी फाइव एस टी का रह सकता है। हाजीपुर का थोड़ा सा कम लीजिए, यहाँ पे सेवेंटी वन के आसपास में कट ऑफ देखने को बनेगा। वहीं एस सी का जो ई डब्ल्यू एस का सिक्सटी वन, एस सी का यहाँ पे ओ बी सी का sixty seven, S T, S C का फिफ्टी एट और एस टी का फिफ्टी फोर। भुवनेश्वर का देख लीजिएगा, यहाँ पे कुल वैकेंसीज पच्चीस सौ पचपन है, एक सौ चौबीस पर सीट फाइट है। तो यहाँ पे थोड़े से और सेवेंटी टू, ठीक है, सेवेंटी टू कट ऑफ कीजिए, ठीक है, जनरल का। यहाँ पे ई डब्ल्यू एस वाले और बढ़िए, ठीक है, यहाँ पे बात से नहीं बनेगा सिक्सटी टू के आसपास में और सिक्सटी, सिक्सटी सेवन के आसपास में यहाँ पे जो होगा ओ बी सी और एस सी एस टी, ठीक है, ये सिक्सटी कर लीजिए, एस सी वाले और एस टी वाले फिफ्टी फोर, फिफ्टी फाइव रहने दीजिए, है ना। तो कुल मिला के थोड़े से थोड़े से कट ऑफ में मैंने चेंजेस किए हैं। चेंजेस इसलिए हुआ है कि इस बार का आपने कट ऑफ देखा था जोन वाइज, जब N T P C C B T one का रिजल्ट आया था, हालांकि कैंसिल हो गया पेपर, पेपर नहीं बल्कि वो रिजल्ट कैंसिल हो गया, रिवाइज कैंसिल, रिवाइज रिजल्ट आएगा जिसमें कि जिनका रिजल्ट हो चुका था उनका उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। उन लोगों के लिए एक अच्छा मौका बन जाएगा जिनका भी सिक्सटी से सिक्सटी, अच्छा है ना। चलिए N T P C C B T one वाले के लिए रिजल्ट में अब जो रिवाइज रिजल्ट आएगा, रिवाइज है ना, रिवाइज जो रिजल्ट होगा उसमें किन लोगों को मौका मिलेगा, सिक्सटी से सेवेंटी मार्क्स वाले को मौका मिलेगा, बस इतना ही याद रखिएगा। इससे नीचे है उनका कोई गुंजाइश नहीं है, ठीक है। और अब ग्रुप डी वाले के लिए, ठीक है, ग्रुप डी वाले के लिए क्या चीज़ है समझ लीजिएगा। यहाँ पे ग्रुप डी वाले के लिए अब यहाँ पे जबकि आप लोगों के पास समय बहुत ही कम बचा था, लगभग वन मंथ था, तो अब ये जो है यहाँ पे चूँकि डेट ही कैंसिल हो गया ना, एग्ज़ाम ही पोस्टपोन कर दिया गया। अब यहाँ से आपको कितने महीने मिल जाते हैं, पूरे फरवरी के एक महीना और मार्च का अगर बीस से पंद्रह से बीस से आसपास में होना शुरू होता है। अब यहाँ से ग्रुप डी वाले के लिए दो मंथ है।